नमस्कार दोस्तों आप सभी का स्वागत करता हूँ हमारी और आपके यूटुब चैनल स्रीक रोचरन पर दोस्तों कौवा देता है भाग बदलने की 11 संकेत जानिये कैसे हमारे साथ कुछ भी घटने से पहले कुदरत एक इसारा जरूर कर देता है और जो हमारे लिए अच्छे भी होते हैं और बुरी भी उसी प्रकार अगर हमें कौवा दिखाई दे या उसकी आवाज सुनाई दे तो उसे अंदेखा ना करें या एक प्रकार से सुब या असुब संकेत हो सकता है बस आपको पहचानना है कि क्या सही है क्या गलत है यही हम इस वीडियो के द्वारा आपको बताने वाले हैं कौवे को लेकर ऐसी माननेता है कि यदि कौवा भूमी खोदता हुआ नजर आए तो भारी धन लाब होता है यदि कौवा मुह में रेत अनाज गिलिमिट्टी फल फूल भर कर आपके घर पर आए तो यह अचानक से धन प्राप्ति के संकेत होती है वैसाग के महिने में यदि कौवा हरे भड़े पेड़ पर अपना घोशला का निर्मान करे तो यह बारिस होने के अच्छे संकेत होती है यदि सूर्योदय के समय कौवा आपके घर के सामने बोलता है तो यह आपके प्रतिष्ठा और धन वृद्धी का सूचक है यात्रा के समय यदि कौवा आपके सामने किसी बरतन में मुह डुबा कर पानी पीता हुआ नजर आए तो यह धनलाव के संकेत होते हैं और आपकी यात्रा सफल होती है प्राता काल यदि कौवा आपके पैर को इस पर्स कर जाए तो यह आपके उन्नती के संकेत है ठिक दो पहर से पहले यदि पूरो या उत्तर दिसा में बैठे पेड़ पर कौवे की आवाज सुने दे इसे इस्तरी सुख का संकित माना जाता है सुख सुख सोकर उठने के बाद यदि कवाँ आपके घर पर आकर काउ काउ की रट लगाता है तो यह किसी अतिति का आनी का संकित देता है रास्ते पर यदि किसी तोरन पर बैठे कवे नजर आए तो यह किसी मनुवांचित फल प्राप्ति का संकित है यदि कववा किसी वस्तर का तुकड़ा लेकर आते हुए नजर आए तो यह आपके लिए सुब संकेत है यदि कववा आपको रास्ते में रोटी या मांस का तुकड़ा मुह में लिए हुए नजर आए तो यह आपके लिए अती सुब संकेत है दोस्तों ये थी कवादवारा दिये जाने वाले ग्यारा सुब संकेत दोस्तों यदि यह जानकारी आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को अभी लाइक किजे और हमारे चैनल में यदि आप पहले बार आए हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूट प्रेस कर लेजिएगा धन्यवाद